नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों देखिए, जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि आपको मार्केट से रिलेटेड सारी खबरें हमारे चैनल पे मिलेंगी एंड सबसे पहले मिलेंगी। आज का एक कहीं ना कहीं लोगों के मन में एक ऐसा स्टॉक है जो काफी ज्यादा डरा रहा है, पीरामल एंटरप्राइजेस। पता सबको कि क्या हुआ है, लेकिन जब प्राइस नीचे होता है ना तो अलग-अलग सवाल उठते हैं। तो आपके पास भी अगर पीरामल एंटरप्राइजेस का शेयर है तो पहले तो मैं आपसे कहूंगा बिल्कुल मत डरिए, वो 2000 वाला जो 40-50% नीचे दिख रहा है उसके बदले आपको पीरामल फार्मा के शेयर मिलेंगे। बाकी पूरी डिटेल जानने के लिए मैंने आज की पहली वीडियो उसी पे बनाई है एंड आप चैनल पे विजिट करें एंड टॉप मोस्ट, अ, वीडियो पे आप क्लिक करके देख सकते हैं आज की पहली वीडियो, वहां पे जरूर जाके देखिए, आपको सारी डिटेल समझ में आ जाएंगी। काफी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं तो निश्चिंत रहें, मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। एंड आज की दूसरी वीडियो भी एक कॉर्पोरेट एक्शन से रिलेटेड है, यानी कि ये वाली वीडियो, क्योंकि काफी सारे लोगों का कमेंट आया था बजाज फाइनेंस Bajaj Finserv को लेकर। आप सभी को मैंने, अ, बताया था कि कंपनी ने Bajaj Finserv ने कि एक बोनस और Stock Split दोनों एक साथ अनाउंस करा है। पहले मैं आपको समझाता हूं ये हुआ क्या है। ओवरऑल जो बोनस है एंड Stock Split है वो अनाउंस हुआ है एंड ओवरऑल आपके एक शेयर के बदले हो जाएंगे 10 शेयर। स्प्लिट से आपके होंगे वन, एक शेयर के 5 शेयर और वन इस टू वन के रेशियो में, यानी कि 5 शेयर के 5 और मिल जाएंगे, यानी एक शेयर का ओवरऑल हो जाएगा 10। ठीक है, लेकिन ये कब होंगे इसकी आज जानकारी आ चुकी है। कंपनी ने रिकॉर्ड डेट फिक्स कर दी है, तो चलिए इसी के बारे में डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं एंड क्या खरीदना चाहिए या नहीं इसके बारे में जानेंगे। लेकिन उससे पहले look at the market. Market में आज तूफानी तेजी है, निफ्टी 17,500 के ऊपर निकलता हुआ दिख रहा है, कंजेशन जोन में ऑलमोस्ट आता हुआ दिख रहा है, बट मार्केट सुपर्ब चल रही है। एंड मैं आपके साथ पिछले 2 दिन में यानी कितनी वीडियो बनाई है मैंने, इनफैक्ट जब फ्राइडे मार्केट क्रैश हुई उसके बाद से, एंड ट्रस्ट मी आप मेरी कोई भी मार्केट क्रैश या यूएस मार्केट क्रैश की वीडियो देख लो, मैंने एक वीडियो में आपसे बेचने को नहीं कहा, क्योंकि ये जो इवेंट बेस्ड गिरावट होती है ये पहले तो कुछ समय के लिए होती है, मात्र 24 से 48 घंटे के लिए। सेकंड थिंग, प्रॉब्लम सारी अमेरिका की है, हमारी नहीं है। आप ये समझने की कोशिश करो। ये वीडियो स्पेशली मैं उनके लिए बनाता हूं जो बिगिनर्स हैं, जो मार्केट में पहले से ना उन्हें इन सब चीजों के बारे में जानकारी है, लेकिन नया निवेशक पैसा लगाता है, इंस्टेंट लॉस, उसका दिमाग खराब हो जाता है, फ्रस्ट्रेट हो जाता है वो मार्केट से, फिर इधर उधर हाथ मारने के चक्कर में वो अपना अच्छा सौदा बेच देते हैं। तो ये मत करिए, बाकी हमारे साथ जुड़े रहिए, हर एक वीडियो आप तक पहुंचाएंगे सबसे पहले हर एक खबर। अब आज के सेशन में हुआ क्या है वह देखने की कोशिश करते हैं हम। सबसे पहले Bajaj Finserv के बारे में बात करते हैं, जिसके ऊपर ये वीडियो ही है।
तो दोस्तों बजाज फाइनेंस में भी काफी जोरदार तेजी देखने को मिल रही है, शानदार तेजी, लेकिन look at the Bajaj Finserv यार, क्या रैली चल रही है इस स्टॉक में, तो मतलब तूफानी तेजी है। आज के सेशन में 700 पॉइंट्स की तेजी है, लगभग चार साढ़े चार परसेंट ऊपर है। 3.44 लाख शेयर्स ट्रेड हो गए हैं, 3.8 लाख शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है। 52 वीक हाई 19,000 का है, जिसके सामने अभी ऑलमोस्ट 18,000 मैं कहना चाहूंगा ऑलमोस्ट 80,000 पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है कहीं ना कहीं। 17,000 पे, सॉरी ऑलमोस्ट 17,000 पे आ गया है, 16,800 पे ट्रेड कर रहा है। एंड स्टॉक अपने फ्रेश हाइज की तरफ जा रहा है। कंपनी ने Bonus और Stock Split सेम अनाउंस कराया था, उसकी रिकॉर्ड डेट आई है। रिकॉर्ड डेट दोस्तों 14 सितंबर है, लेकिन हमें रिकॉर्ड डेट से पहले नहीं, हमें एक्स डेट से पहले खरीदना होता है। तो एक्स डेट है 13 सितंबर की, यानी जो भी 13 सितंबर से पहले स्टॉक को बाय करेगा, यानी 12 सितंबर से लेके आज तक या पहले कभी किसी ने खरीदा हो, तो वो अगर 14 सितंबर तक स्टॉक को होल्ड करता है, और या फिर मान लीजिए आप खरीदना चाहते हो Stock Split और Bonus से पहले, तो आप आज खरीद सकते हो, बट सोच रहे हो मार्केट बढ़ गई है थोड़ा वेट करता हूं, तो आपके पास समय twelfth of September, sorry thirteenth of September तक का, यानी तेरह, तेरह सितंबर से पहले आप जब भी खरीदोगे आप एलिजिबल हो Bonus के लिए और Stock Split के लिए। अब आगे की डिटेल्स देता हूं। स्टॉक का भाव मान लीजिए 13 सितंबर को जो है, 12 सितंबर को क्लोज होता है 18,000 के भाव पे, तो 13 सितंबर को स्टॉक का भाव 1800 पे खुलेगा, क्योंकि वन इस टू टेन जो है उसी के रेशो में स्टॉक का प्राइस भी कहीं ना कहीं आपको एडजस्ट होता हुआ दिखेगा। और आपके अकाउंट में शेयर्स कब तक आएंगे, 14 सितंबर के 3 से 5 ट्रेडिंग सेशन के बाद, यानी ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 20 सितंबर तक आपके अकाउंट में शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल आपके पास अगर 10 शेयर हैं इस टाइम Bajaj Finserv के, तो आपके अकाउंट में 100 शेयर्स हो जाएंगे। एक शेयर है तो 10 शेयर हो जाएंगे। ये क्यों होता है? कंपनी का प्राइस अफोर्डेबल बनाने के लिए। अभी शायद 17,000 में हर कोई खरीदने के लिए तैयार ना हो, लेकिन जब 1800-1700 का होगा तो शायद बहुत सारे लोगों की पोर्टफोलियो में ये स्टॉक जा सकता है। तो हो सकता है इसके चलते स्टॉक में बाइंग बनती हुई दिखे, हर कोई अपनी पोर्टफोलियो में ऐड करता हुआ देखे इस स्टॉक को, तो यहां पे मोमेंटम बन सकता है तेजी की साइड का। तो इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा लें। बाकी मेरी तरफ से इस पे बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के हिसाब से मैंने आपको इस स्टॉक में बाय रिकमेंड करा था अराउंड 16,000 के समथिंग, तो वो मेरा अभी भी इंटैक्ट है, कोई इशू नहीं है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो बजाज फाइनेंस की भी होल्डिंग कंपनी है ये, तो लंबे समय तो बने रह सकते हैं। बाकी शॉर्ट टर्म में आप अपने हिसाब से देखें। बाकी इस स्टॉक में जो Bonus से रिलेटेड और Stock Split से डिटेल्स थी वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। होप आपको समझ में आ गई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.